आप लोगों ने ये बहुत सुना होगा कि इनके Genetics ही ऐसे हैं कि जिसकी वजह से इनके बाल जवानी में ही उड़ जाते हैं। जो भी हमारे अनुवांशिक गुण और अवगुण होते हैं वो हमारे मम्मी की तरफ से या हमारे पापा की तरफ से हमको विरासत में मिलते हैं। कई लोगों के बाल उनकी माता की तरह बिल्कुल भी नहीं होते, उनके होते हैं उनकी नानी की तरह या उनकी मौसी की तरह। इसी तरह से पिताजी के खानदान में बात करें तो आपके आपके चचेरे भाई, दादा, दादी, भाई बहन, चाचा किसी की भी तरह हो सकते हैं। अगर आपके भी खानदान में किसी की Hair Fall की हिस्ट्री रही है तो आपको भी बहुत ज़्यादा सतर्क हो जाने की ज़रूरत है। जितनी ज़्यादा केयर आप अपने बालों की करेंगे उतना ही कम आपको हेयर लॉस होगा। जेनेटिक कारणों की वजह से Hair Fall की संभावना पुरुषों में बहुत ज़्यादा होती है जबकि महिलाओं में बहुत कम होती है। आपने देखा होगा कि दो भाई हैं, दोनों के दोनों के बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं और उनके पिताजी के भी बाल बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन उनकी बहन के पूरे बाल हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लेडीज़ों पे जेनेटिक फैक्टर बहुत ज़्यादा कम काम करता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इस पे डिटेल में बात करेंगे, तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।